सब्सक्राइब कीजिए डेली ट्रेंडिंग न्यूज चैनल को और बेल के बटन को दबाईए और आने वाले इंटेस्टिंग न्यूज के मज़े पाईए कॉमेडियन कपिल शर्मा की खराब तबियत को देखते हुए सोनी टीवी की ओर से उनके शो को कुछ दिन के लिए ओफया कर दिया है कपिल शर्मा ने भी इस बात की पुष्टी करते हुए कहा है कि वह कुछ दिनों के लिए ब्रेक पर जा रहे हैं Entertainment News Portal Pinkvilla को दिये interview में कपिल शर्मा ने कहा है हाँ मैं कुछ दिन आराम करने जा रहा हूँ कुछ दिनों के लिए मेरे शो के एपिसोड टेली कास्ट नहीं होंगे क्योंकि ऐसे समय में मैं अपनी हेल्थ को एग्नोर नहीं कर सकता मेरी movie भी जल्थी release होने जा रही है ऐसे में मेरे लिए आने वाला वक्त और ज्यादा व्यस्त होने वाला है कपल शर्मा ने आगे कहा है मैं जल्थी पूरी energy के साथ शो को वापस ले कर आऊंगा मैं चैनल का भी शुक्रिया अधा करना चाहता हूं कि उन्हों ने मुझे बिना किसी pressure के break दे लिया है बता दे कि पिछले काफी समय कपल शर्मा की तबियत ठीक नहीं चल रही है और वह stress और blood pressure जैसी समस्याओं का सामना कर रही है इसी बजह से उनके शो की shooting कई बार cancel हो चुकी है इतना ही नहीं shooting cancel होने के चलते शाहरुक खान, अनिल कपूर, अर्जिन कपूर, अजवय देलकन जैसे बड़े फिल्मी सितारों को बिना प्रमोशन के ही उनके शो के सेट से वापस लोग जाना पड़ा था डेली trending news की report